माननिये वड़ा प्रधान श्रीये अपेला मूल मंत्र घरे रहो, सुरक्षित रहो, स्वस्त रहो अने जवाबदार बनो तथा जवाबदार बनाओ थी शरू करूजु। लोगडाउन ना बे सब्ताना त्रीजो तबक्का संदर बे केंद्र सरकार तथा राज्य सरकार तरफ थी जे गाइडलाइन आपवा मां आवेल छे, ते गाइडलाइन नो अमल कराववा तमाम एकमों ने जणावा मां आवेल छे। आसंदर बे पुलीस विभाग तरीके अमारे अने जागरत नागरिक तरीके राज्य ना तमाम लोकों ए बे बाबत उपर विशेश ध्याना पवानू रहे छे। जे मा पहली बाबत छे सांजना साथी सवारना साथ वाग्या सुधी अवर जवर उपर प्रतिबंध नो छुस्तमल रेड ओरेंज अने ग्रीन एम त्रणे जोन मा आ समय दर्मियान आवश्यक सेवाव सिवाईनी तमाम प्रवत्ती बंद रह्षे अने आ समय दर्मियान लोग जो घर माज रहे ते जरूरी छे पुलीस ने पन आबाबत नू सक्त अमलिकरन कराववा सुचना आपवा मा आवेल छे जे थी आ समय दर्मियान तमाम चेक पोस्ट उपर पुलीस द्वारा रोड ने ब्लॉक करीने सघन चेकिंग करवा मा आवश्यक जे लोगो आ समय दर्मि सक्रित हशे मात्र तेमनेज जवा देवा मा आवशे बीजी महत्वनी बाबत छे सीनियर सिटिजन्स नी सुरक्षा सरकार्नी गाइडलाइन मा पंड आ अंगेस पष्ट जनावा मा आवेल छे कि गंभीर बिमारी अथ्वा स्वास्ते संबंधी तकलीफो धरावता वयस्क लो सगर्भा महिलाओ अने बालको घरेज रहीने अने मेडिकल एमर्जेंसी जेवा अनिवारे कारणों सिवाए बाहर न निकले ते इच्छनिय छे जेती सगर्भा महिलाओ बालको अने वडिलो शक्य तेटला आईसोलेटेड रहे तेउ आयोजन करवा जरूरी छे जे थी आप अन्ने बाबते माटे पुलीस पूर्तु ध्यानाप्षे परंतु समाज तरीके आपने सव जवाबदार नागरिक बनीने आप अन्ने बाबत नू पालन करिये तेवी मारे मीडिया ना माध्यम थी तमामने अपील छे अगाउपन जेम जनायवे होतु तेम रेड जोन अने खास करीने रेड जोन माँ आवेल कंटेनमेंट एरिया उपर फोकस करवा माँ आवी रही हो छे लोगडाउन ने वधू असरकारक बनावा कंटेनमेंट एरिया माँ आवेल विस्तारों लोगों ना अने त्याना स्थानिक आगेवानों ने पन सेहकार लेवा माँ आवी रहया छे आवा विस्तार मां लोगों नी अवर्जवर केवी रीते घटारी शखाए मिनिमम्म करी शखाए अने कंटेनमेंट एरिया मां थी कोई व्यक्ती बाहर ना जाया अने बाहर थी कोई कंटेनमेंट एरिया मां ना आवे ते माटो ने माइक्रो मैनेजमेंट स्थानिक आग्यवानों करे तेवु आयोजन पन करवा मां आवेल छे आवा विस्तार आसपास पुलीस फिक्स पॉइंट राखी विडियोग्राफी साथे नूँ शक्य तेटलू कड़क चेकेंग करवा मां आवी रहयो छे राज्यमा जयां ओरेंज जोन और ग्रीन जोन छे त्यां जेते विस्तार ना अंदर अमुक शर्तों ने अधीन वाहनों नी अवर्जवर नी छूट आपवा मां अवेल छे परन्तु तमाम प्रकारना जोन मा पैसेंजर ने खानगी वाहनों नी आंतर जिलानी अवर्जवर अधिक्रित पास के पर्मिशन साथेज थाई शक्षे अमुक लोको कोईपन जातना पास वगर एक जिला मा थी बीजा जिला मा जवा प्रयत्न करी रहया छे आवा तमाम वाहनों ने अने लोगों ने पुलीस द्वारा अठकावा मा आवशे आनियम मा मालवाहनों अने आवश्यक सेवा साथे जोडायल व्यक्ति के वाहनों ने समावेश थतों न थी रत्न कलाकार जेवा जे लोगों अनिवार्य कारंसर शहर मा थी स्थानिक जिला मैजिस्ट्रेट तरफ थी पास मेडवी ने पोताना वतन गाम जे रहा छे तेवा लोगों ने गाम मा प्रवेशाप्या बात नियत समय माटे कौरंटाइन मा राखवा मा आवे ते गाम ना सरपंच अने आग्यवानों द्वारा सुनिष्टित करवू जोईए आवा कौरंटाइन ना समय दर्म्यान बाहर थी आवेल कोई व्यक्ति मा संक्रमन ना कोई लक्षणों देखाए ते हेल्थ विभाग साथे मड़ीने तेनी सारवार माटे आगर्णी कारवाई पन करवू जोईए अन्य राजना वतनी होए अन्य वतन जवा मांगता होए तेवा लोकोंने संबंधित राज्यमा मोकलवानी विवस्था वधू तेज गती थी चाली रहियू छे लगभग तमाम मोटा शहरों माथी क्रेन अने बसनी विवस्था थेल छे आ विवस्था चालूज रह शे अन्य जे लोकों पोतानू वतन जवा मांगता है तेना माटे जरूरी विवस्था पन करवा माँ आवी रहया छे संख्या खुबजवधू हुआ थी आ प्रक्रिया मा थुड़ुक दिवसो लागी शके छे आ दिर्म्यान तंत्रने सहकार आपो अने पुलीस के तंत्र साथे संगहर्ष मा ना उत्रो अने धीरजपूर्वक थोडिक राह जुओ तेवी अपील छे तंत्र साथे संगहर्ष मा उतरवानी बाबत चलावी लिवा मा आवशे नहीं अने काईदा नो शक्य तेटलो कड़क उप्योग करीने पुलीस कारवाई कर छे गईकाले सूरत ग्राम्य जिलाना पलसाना मा पुलीस साथे संगहर्ष करवानी जे घटना बनी अती तेमापन पुलीस द्वारा डैमेज टू पब्लिक प्रॉपर्टीज आक्ट नी कलमो तथा आईपीसी 307-120-B अने रायटिंग जेवी गंभीर कलमो हेठड गुनो दाखिल करीने 204 लोगों नी धरपकड करवा मा आवेल छे वतन जवा इच्छता लोगों ने लोकोए जेल मा ना पहुँचे अने शान्तिती पोतानू वतन पहुँचे ते माटे तेओ पुलीस ने अने विवस्था तंत्र ने सहकारा पे तेवी फरी अपील करू छू डिटेन करवा मा आवेल वाहनों पैकी गईकाले राज्य मा कुल 8365 वाहनों मुक्ट करवा मा आवेल छे हाल सुधी मा कुल 1,89153 वाहनों मुक्ट करवा मा आवेल छे सुसाइटी ना CCTV पुलीस द्वारा चेक करवा मा आवे छे अने ते आधारे गईकाले राज्य मा कुल 21 गुनाओ दाखिल करी 15 लोगों नी धरपकड करवा मा आवेल छे राज्य मा आध सुधी आवा कुल 547 गुनाओ मा 815 लोगों नी धरपकड पन थाई गेल छे लोगडाउन चालू छे त्यां सुधी पुलीस द्वारा सतत ड्रोन, CCTV अने एन पियार न माध्यम ती नजर राखवा मा आवी रहा छे अने जियां लोगडाउन भंग नो ध्याने आवे छे त्यां कारवाई करवा मा आवी रहेल छे गईकाले राजय मा ड्रोन ना फुटेज ना मदद थी कुल 136 गुना दाखिल थेल छे आज सुधी मा ड्रोन ना फुटेज ना मदद थी कुल 11,200 गुना दाखिल करी कुल 21,163 लोगों नी धरपकड पन करवा मा आवी छे CCTV ना फुटेज ना अधारे गईकाले कुल 87 गुना दाखिल करी ने 9 लोगों नी अटकायत करवा मा आवेल छे समग्र राजय मा आज सुधी मा आवा कुल 2579 गुना नोंधी कुल 365 लोगों नी धरपकड पन करवा मा आवेल छे सोशल मीडिया मोनेटरिंग ना अधारे खोटी माहेती यत्वा अफवा अंगे ना 13 गुना दाखिल थेल छे आज सुधी मा आवा कुल 657 गुना मा कुल 1361 अडोपियो नी पन धरपकड करवा मा आवेल छे सोशल मीडिया उपर अफवाओ फैलावता गईकाले 15 अकाउंट पुलीस द्वारा बंद करवा मा आवेल छे अत्यार सुधी मा कुल 611 अकाउंट पुलीस द्वारा बंद करावा मा आवेल छे एन पियर ना अनालेसस थी गईकाले 47 गुनाओ अने आज सुधी मा कुल 1098 गुनाओ दाखिल थैल छे वमिडियो ग्राफर द्वारा थैल शूटिंग न अधारे गईकाले कुल 146 गुदाओ अने आज सुधी मा कुल 2408 गुनाओ धाखिल करवा मा आवेल छे प्रहरी जेवा खास वानों उपर जेमा कैमरा लागेला छे तेथी मदद थी गईकाले 67 गुनाओं मा अने आजसुधी मा कुल 827 गुनाओं दाखिल थेल छे गईकाल थी आजसुधी न गुनाओं नी विगत जाहर नमा भंग ना गुनाओं नी संख्या 2038 गुरंटाइन करेला व्यक्तियों द्वारा काईदा भंग ना गुनाओं नी संख्या 754 अन्य गुनाओं 543 गईकाल ना कुल गुना 3335 आज देन सुधी ना कुल गुना 1,3,710 आरोपी अटक करेला नी संख्या 4568 जब्त थेल वानों नी संख्या 6910 मानिय प्रधानमंत्री जी के मूल मंत्र घर पे रहो, स्वस्त रहो, सुरक्षित रहो और जिम्मेदार बनो और जिम्मेदार बनाओ से शुरू कर रहा हूं लॉगडाउन के दो सप्ता के इस तीसरे चरण के संदर्भ में केंद्र सरकार और राज्य सरकार द्वारा दी गई गाइडलाइन का पालन करवाया जा रहा है इस संदर्व में पुलीस विवाग की तरह हमें और सतर्क नागरिक की तरह राज्य के सभी नागरिकों को दो बातों का खास ध्यान रखना है इसमें पहली बात है शाम को साथ से सुबह के साथ बजे तक आवाजाही के प्रतिबंद का सख्त अमल रेड औरेंज और ग्रीन जोन में इस समय आवशक सेवाओं के अलावा सभी प्रति बंद रहेंगे पुलीस को भी इस बात का सक्त अमल करवाने की सूचना दी गई है इसलिए सभी चेक पोस्ट पर पुलीस द्वारा रोड ब्लॉक करके सक्त चेकिंग की जा रही है जिन लोगों को इस समय में आवाजाही की अनुमती है मात्र उनको ही दिया जाएगा दूसरे महत्व की बात है सिनियर सिटिजन्स की सुरक्षा सरकार की गाइड लाइन में यह पश्ट बताया गया है कि गंभीर बिमारी या स्वास्त संबंदित तकलीफों वाले वयस्क लोग सगर्भा महिलाएं और बच्चे घर पे ही रहें और अनिव्यारे ना हो तब तक बाहर न निकलें इसलिए सगर्भा महिलाएं बच्चे और वयस्क हो सके उतना आईसोलेटेड रहें इसका आयोजन सब को मिलके करना चाहिए पुलीस इन दोनों बातों का पालन कराने का पूरा ध्यान देगी लेकिन समाज के हेतु आपको भी जिम्मेदार नागरिक बन के इन दोनों बातों का पालन करना होगा ऐसी मेरी मीडिया के माध्यम से सभी से अपील है जैसे कि पहले बताया है रेड जोन और खास करके रेड जोन में आए हुए कंटेनमेंट एरिया पे फोकस किया जा रहा है लॉकडाउन को ज्यादा और असरदार बनाने के लिए कंटेनमेंट एरिया के विस्तार में स्थानिक आग्यवानों के सहयोग से आवा जाही घटाने और बाहर का कोई व्यक्ती कंटेनमेंट एरिया में प्रवेश ना करे इसलिए माइक्रो मैनेजमेंट किया जा रहा है ऐसे विस्तारों के आसपास पुलीस के फिक्स पॉइंट पर विडियोग्राफी द्वारा सक्त जेकिंग की जा रही है राज्य में जहां ओरेंज और ग्रीन जोन है उन विस्तारों में कुछ शर्तों के अधीन वाहनों की आवाजाही की छूट दी जा रही है लेकिन सभी प्रकार के जोन में पैसेंजर और प्राइवेट वाहनों की आंतर जिला आवाजाही पास या पर्मिट से ही हो सकेगी कुछ लोग किसी भी प्रकार के पास के बगएर बिना एक जिले से दूसरे जिले में जाने का प्रयास कर रहे हैं ऐसे सभी वाहन और लोगों को पुलीस के द्वारा रोका जाएगा इस नियम में मालवाहक वाहन और अवश्यक सेवा से जुड़े हुए व्यक्ति के वाहनों का समावेश नहीं होता है रत्न कलाकार जैसे लोग शेहर के स्थानिक जिला मैजिस्ट्रेट के पास से पास लेके गाउं जा रहे हैं ऐसे लोगों को गाउं में प्रवेश देने के बाद नियत समय के लिए कुरंटाइन में रखा जाए ये गाउं के सरपंच और आग्यवानों के द्वारा सुनिश्चित होनी चाहिए कुरंटाइन के चलते बाहर से आए किसी व्यक्ति में संक्रुमन के अगर लक्षन दिखाई देते हैं तो हेल्थ विभाग के साथ मिलके इलाज की कारवाई भी तुरत होनी चाहिए अन्य राज के वतनी हो वो अगर वतन जाना चाहते हैं ऐसे लोगों को संबंधित राज्य में भेजने की विवस्था तेज गती से की जा रही है लगभग सभी बड़े शेहरों से ट्रेन की और बस की विवस्था हुई है और हो रही है अन्य राज के वतनी जो अपना वतन जाना चाहते हैं ऐसे लोगों के संबंधित राज्य से भेजने की विवस्था की गती बढ़ा दी गई है लगभग सभी शहरों से ट्रेन और बस की विवस्था की गई है यह विवस्था अमल में रहेगी और जो लोग अपने गाउं जाना चाहते हैं उनके लिए भी जरूरी विवस्था की जाएगी संख्या बहुत ज्यादा होने के कारण इस प्रक्रिया में थोड़े दिन लग सकते हैं इस समय प्रस्याशन को धिरजपूरुवक, सहयोद देने और पुलिस तंत्र के साथ संगहर्ष में न उतरे ऐसी मेरी उनसे खास अपील है तंत्र के साथ संगहर्ष की बात नहीं होनी चाहिए और अगर हुई तो कानून का सक्त उप्योग करके पुलीस कारवाई करेगी कल सूरत ग्रामे जले में पलसाना में पुलीस के साथ संगहर्ष की घटना बनी थी जिसमें पुलीस ने डैमेज टू पब्लिक प्रोपर्टी एक्ट की कलम और आईपी सी 307-120-B और रायटिंग जैसे गंभीर कलमों के तहत गुना दर्ज करके 204 लोगों को हिरासत में लिया है मेरी अपील है कि जो लोग गाउं जाने को इच्छुक हैं वो जेल में ना पहुँचे और शांती से अपने गाउं पहुँचे इसके लिए पुलीस को और विवस्था तंत्र को सहयोग दें कल डीटेन किये गए वाहनों में से राज्य में कुल 8365 वाहन मुक्त किये गए हैं अब तक कुल 1,530 वाहन मुक्त हुए हैं सोसाइटी में लगे CCTV भी चेक किये जा रहे हैं राज्य में ऐसे 21 गुना दाखिल हुए हैं और 15 लोगों को पकड़ा गया है अब तक ऐसे कुल 547 गुना में 815 लोगों को हिरासत में लिया गया है जब तक लॉकडाउन अमल में है तब तक पुलीस के द्वारा निरंतर ग्रोन, CCTV और ANPR के माध्यम से नजर रखी जा रही है और जहां लॉकडाउन के उलंगन की घटना ध्यान पे आती है वहां कानूनी कारवाई की जा रही है राज्य में कल रोन की मदद से कुल 136 गुना दर्ज हुए हैं अब तक ऐसे कुल 11,200 गुना दर्ज किये गये हैं और इन में 21,163 लोगों को हिरासत में भी लिया गया है CCTV फुटेज के आधार पे कल कुल 87 गुना दर्ज करके नवानू लोगों को हिरासत में लिया गया है अब तक ऐसे कुल 2500, 79 गुना संपूर्ण राज्य में दर्ज किये गये हैं अब तक ऐसे गुना में कुल 3655 लोगों को हिरासत में लिया गया है सोशल मीडिया मॉनिटरिंग के आधार पर गलत खबर या अफवा के 13 गुना दर्ज किये गये हैं अब तक ऐसे 657 गुना में कुल 1361 लोगों को हिरासत में लिया गया है कल सोशल मीडिया द्वारा अफवा फैलाने पर पुलीस के द्वारा पंदरह अकाउंट बंद किये गए हैं अब तक कुल 611 अकाउंट पुलीस के द्वारा बंद कराए गए हैं कल A.N.P.R. Analysis के द्वारा 47 गुना और आज तक कुल 1071 गुना दर्ज किये गए हैं कल वीडियोग्राफर के द्वारा की गई शूटिंग के आधार पे कुल 146 गुना और आज तक कुल ऐसे 2408 गुना दर्ज किये गए हैं प्रहरी जैसे खास वानुप की मदद से 67 गुना और अब तक ऐसे कुल 827 गुना दर्ज किये जा चुके हैं यू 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 जा कियां दर्ज किये कुल 147 गुना एब तक कि देगा हैं